डिस्कवरी कैसे हुई, उससे पिछले टॉपिक में हमने इलेक्ट्रॉन कैसे खोजा गया था, इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी कैसे हुई थी उसके बारे में किया था, ठीक है। तो सर जे जे थॉम्सन ने 1879 में आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन की प्रॉपर्टीज़ को, जो कैथोड रेज है, कैथोड से निकली हुई, इसको इस इसको क्या बोलते हैं, रोड को क्या बोलते हैं, कैथोड, और यहाँ से निकले हुए जो रेज हैं वहाँ से उन प्रॉपर्टीज़ को उन्होंने एनालाइज किया और उन प्रॉपर्टीज़ को एनालाइज करके उन्होंने ये जाना कि वो जो इलेक्ट जो कैथोड रेज निकली है वो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल होते हैं, ठीक है, और यहाँ से ही इलेक्ट्रॉन की खोज हुई। मतलब नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है तो अगर नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है तो वहाँ पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल भी होगा, ठीक है ना। और उसके लिए क्या हो गया, आपस में जो साइंटिस्ट हैं उनकी आपस में और लग गई। जैसे अभी देख रहे हैं आप लोग ना कि जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बनाने के लिए डिफरेंट जो कंट्रीज़ हैं वो बोल रही हैं कि आ, हमने हम हमारा तीसरा ट्रायल चला हुआ है, चौथा ट्रायल चला हुआ है, और सी लगी हुई है एक सी, है ना, एक के बाद एक। तो साइंटिस्ट ने वैसे ही जो है एक कंपटीशन शुरू हो गया और सबसे पहला कंपटीशन तो खुद जे जे थॉम्सन जो है वो खुद से कर रहे थे कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है और कैथोड रे से वहाँ पर इलेक्ट्रॉन निकलता है, तो जाहिर सी बात है कि वहाँ से प्रोटॉन भी वहाँ से या पॉजिटिवली चार्ज पार्टी, प्रोटॉन अभी नाम नहीं दिया है तो मतलब नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल यहाँ से निकल रहे हैं तो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल भी वहाँ डेफिनेटली होंगे, ठीक है ना। क्योंकि बाद में जो उन्होंने इस तरह का एटम दिया था, एटम था, और एटम के बीच में उन्होंने जे जे थॉम्सन जो है वो एक थॉम्सन मॉडल ऑफ एटम भी दिया था। तो उन्होंने बाद में इस तरह बोला था कि अगर नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पर बीच में पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल भी होंगे, लेकिन यहाँ से डिटेक्ट करना ये मुश्किल थे कि पॉजिटिवली पार्ट पार्टिकल है तो है कहाँ। ये तो दिख रहे थे कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाते हुए यहाँ से इस तरह से इलेक्ट्रॉन जा रहे थे ये, ठीक है, और ये उन्होंने यहाँ पर क्या है एक जो ग्रीनिश ग्लो है वो यहाँ पर पड़ रहा था जब प्रेशर जो है ten raise to power minus four था, और यहाँ से टेन थाउजेंड वोल्ट जो है वो यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई हो रही थी, ठीक है। तो यहाँ पर ग्लो आ जा रहा था, तो इलेक्ट्रॉन जाहिर सी बात है यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे, ठीक है। और एक बात और थी कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से नहीं निकल रहे थे, वहाँ पर बीच में गैस पार्टिकल भी भरे हुए थे, ठीक है। और गैस यहाँ पर भरी हुई है और वो गैस कोई भी हो सकती है, जैसे हाइड्रोजन हो गई, हीलियम हो गई, नियॉन हो गई, जो इनर्ट गैसेज हैं, नाइट्रोजन हो गई, या फिर जो मेटेलिक पार्टिकल्स हैं, मेटल्स हैं, उनके एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, जैसे पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, ठीक है ना, इस तरह के पार्टिकल्स भी हो सकते थे। वहाँ से भी क्या है, इलेक्ट्रॉन ही निकल रहे थे। यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकले, यहाँ टकराए, आधे इसके इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ से निकल गए। अब यहाँ से इनके इलेक्ट्रॉन निकल के भी यहाँ टकरा रहे थे, तो ये जाहिर सी बात है कि यहाँ से तो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, चाहे गैस, चाहे वो कैथोड से निकले, चाहे वो यहाँ जो गैस भरी हुई है वहाँ से निकले, ठीक है, निकलेंगे इलेक्ट्रॉन ही, टकराएंगे यहाँ इलेक्ट्रॉन ही, लेकिन पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल यहाँ कहाँ है? तो सर जे जे थॉम्सन ने जब यहाँ कैथोड रेज, यहाँ कैथोड से निकली हुई ये जो रेज हैं इनकी प्रॉपर्टी को एनालाइज किया तो उन्होंने पाया कि ये प्रॉपर्टीज़ हैं, ये जो कैथोड रेज की जो, अ, प्रॉपर्टीज़ हैं ये इस पर बात पर डिपेंड नहीं करती कि ये जो, ये जो रोड ली है, ये जो मेटल ली है, ये कौन सी किस मेटल की बनी है। ये मेटल जो है वो एल्यूमिनियम की भी हो सकती थी, ये है गोल्ड की भी हो सकती थी, सिल्वर की भी हो सकती थी, ठीक है ना, कोई सी मेटल ले लो यहाँ से, ये यहाँ से निकलेंगे इलेक्ट्रॉन ही, पहली बात। दूसरा, यहाँ जो गैस फिलअप होती ही होती थी और ये जो रेज थी यहाँ इस गैस के मॉलिक्यूल से टकराते थे और टकरा के भी क्या निकलते थे, यहाँ से इलेक्ट्रॉन ही आउट होते थे, ठीक है ना। चाहे कोई सी भी यहाँ गैस हो, चाहे वो हाइड्रोजन हो, हीलियम हो, neon, argon, krypton, xenon, radon, जो भी नोबल गैसेज हो, नाइट्रोजन हो, ठीक है, या फिर यहाँ पर कोई मेटलिक वेपर हो जैसे कि मरकरी है, मरकरी वेपर्स हो, सोडियम वेपर्स हो, पोटाशियम के वेपर्स हो, निकलेंगे यहाँ कोई, अगर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक करते थे या रेज स्ट्राइक करती तो निकलेंगे यहाँ से इलेक्ट्रॉन भी, मेटल से भी इलेक्ट्रॉन निकलेंगे और ये जो गैस भरी है यहाँ इसको टकरा के भी यहाँ से इलेक्ट्रॉन ही निकलेंगे। और जब ये इलेक्ट्रॉन या ये जो रेज है जो निकलेंगी ये यहाँ टकराती थी तो यहाँ पर ल्यूमिनेसेंस क्रिएट करती थी, चमक क्रिएट करती थी, ठीक है ना। तो चमक या फिर इसको बोलते हैं सिंटिलेशन बोलते हैं इसको, ये वह यहाँ क्रिएट करती थी। और ये जो क्रिए-, क्रिएशन है ये यहाँ से पता लगता था कि ये जो पार्टिकल्स हैं these are cathode rays. लेकिन जब यहाँ जो है वो, अ, वो, जो Anode Rays हैं या एनोड से निकली, एनोड से निकलती नहीं है रेज, ये सबसे बड़ी थी जब उन्होंने ये एनालाइज किया कि एनोड से यही प्रॉपर्टी एनो-, एनोड से नहीं निकल रही है, मतलब कि यहाँ से ऐसा नहीं है कि पॉजिटिव रे जैसे ये इलेक्ट्रॉन निकले तो यहाँ से प्रोटॉन यहाँ से निकलते हैं। उन्होंने ये बोला था कि यहाँ से कभी भी पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल यहाँ से नहीं निकलते। पॉजिटिव पार्टिकल कौन से है? इलेक्ट्रॉन जो छोड़ जाता है तो जो बच-, बचा हुआ पार्टिकल है, जैसे मान लो यहाँ से इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक करके ये यहाँ से इलेक्ट्रॉन है यहाँ से निकल गया, ठीक है, और ये यहाँ से निकल गया, इलेक्ट्रॉन निकल गया यहाँ से, ठीक है, तो यहाँ पर बच-, बचा क्या, ये पॉजिटिव चार्ज, ये जो बचा है पूरा ये क्या है, पॉजिटिवली चार्ज है, ठीक है। तो बचा क्या, पॉजिटिव चार्ज। तो ये इसको, ये जो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं ये तो यहाँ मिल ही नहीं रहे थे, दिख ही नहीं रहे थे। तो क्या प्रॉपर्टी थी पहली कि the property of, the properties of cathode rays, जिसको बाद में उन्होंने इलेक्ट्रॉन नाम दिया, do not depend upon, depend upon the nature of cathode ray, cathode rod, ये जो कैथोड रोड है इस पर, और the gas enclosed in the discharge tube.
पहली बात तो ये है कि ना ही इस रॉड पे डिपेंड करती है, ना ही ये जो गैस इंक्लोज है इस पर निकलेंगे। अगर कोई भी यहाँ पर मेटल है निकलेंगे वहाँ से इलेक्ट्रॉन, या कोई भी गैस है निकलेंगे वहाँ से इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और दूसरी प्रॉपर्टी क्या थी कि अगर वहाँ से जो पॉजिटिव रेज नहीं लग रही थी पता, तो इसका मतलब ये हो सकता है कि ये जो अगर उन्होंने इसका ना साइज कम करके देखा, छोटा करके देखा साइज, बड़ा करके देखा साइज, ठीक है ना, इसका साइज, ज्योमेट्री, शेप सारी चेंज करके देखी, इन ये जो कैथोड और एनोड साइड है इनकी जो है वो ज्योमेट्री चेंज करके देखी, कुछ फर्क नहीं पड़ा, ठीक है ना, नहीं पता लगा कि वहाँ पर पॉजिटिव रेज जो है वो होती भी है, पॉजिटिव पार्टिकल होते भी हैं नहीं होते, ठीक है ना। तो क्या बोला था उन्होंने कि द प्रॉपर्टीज ऑफ, सेकंड थी कि the properties of cathode rays do not depend upon the nature, the shape, size और ज्योमेट्री ऑफ इलेक्ट्रोड टेकन, ठीक है। तो ये दो प्रॉपर्टी जो थी इनको एनालाइज किया डिफरेंट साइंटिस्ट जो उन्होंने एनालाइज किया, और ये चीज़ें निकाल के उन्होंने, एक साइंटिस्ट थे ई गोल्डस्टीन, उनके लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी। यूजन गोल्डस्टाइन था उनका पूरा नाम, क्या था, यूजन गोल्डस्टीन। और यूजन गोल्डस्टीन ने क्या किया, उन्होंने इन दोनों प्रॉपर्टीज को एनालाइज करके किया कि अगर ऐसा है, यहाँ से मान लो ये बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल रहे हैं, यहाँ से कुछ भी नहीं निकलता, यहाँ से प्रोटॉन निकलने का मतलब ही नहीं कि पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल यहाँ से निकले, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल यहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो ये जो पार्टिकल है यहाँ पर टकरा रहा है, तो हो सकता है ये जो बच गया, ये जो जैसे ये पॉजिटिव पार्ट अगर यहाँ से ये एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है और ये पॉजिटिव यहाँ से, यहाँ से नेगेटिव आउट हो गया, तो यहाँ पर बचा क्या, पॉजिटिव पार्टिकल है। तो पॉजिटिव पार्ट, पार्टिकल जो है जाहिर सी बात है कि वो क्या करेगा, जो पॉजिटिवली पार्टिकल है वो क्या करेगा, वो नेगेटिव वाला उसको खींचेगा। जैसे इसका, इसकी इतनी ज़्यादा टेन थाउजेंड वोल्ट अगर यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो रही है तो ये इसको अपनी ओर खींचेगा, और अगर ये यहाँ इसको अपनी ओर खींचेगा तो ये क्या करेगा, यहाँ पर जाके ये चिपक जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा इसके साथ, ठीक है। तो वो इसी सोच में डूबा हुआ था, और वो क्या है, अपने जंक यार्ड में गया, उसने बोला कि मैं ऐसा करता हूँ कि सबसे पहले मैं यहाँ पर इसकी मेटलिक जो है मेटल चेंज करके देखता हूँ। उसने एल्यूमिनियम यहाँ पर यूज़ किया। एल्यूमिनियम का अगर यूज़ होता है तो उसका वो थोड़े से कम पोटेंशियल पर भी इलेक्ट्रॉन जल्दी वहाँ से छोड़ना शुरू कर देता है, ठीक है, पहली बात एल्यूमिनियम की। तो उसे एल्यूमिनियम का वहाँ से कुछ भी नहीं मिला, वो ढूंढते ढूंढते क्या है वाश बेसिन में गया अपने, और वाश बेसिन में उसने मुंह धोया तो उसने देखा कि वहाँ पर वाश बेसिन में आपने देखा होगा वाश बेसिन जो होता है उसका यहाँ से ऐसे जहाँ से पानी गिरता है नलके से और ये पानी छन के नीचे जाता है तो ये इस तरह की शेप होती है, ठीक है। तो कोई भी ऐसी चीज़ होती है जिसके अंदर इस तरह के छेद हो, ठीक है, प्लेट जैसी हो और इसमें छेद हो, उसको बोलते हैं परफोरेटेड। बहुत बार ये शब्द यूज होगा परफोरेटेड, मतलब एक ऐसी प्लेट जिसके अंदर छेद होते हैं उसको क्या बोलते हैं, परफोरेटेड, ठीक है ना। तो उन्होंने यहाँ क्या किया, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई करके क्या किया, यहाँ पर परफोरेटेड प्लेट लगा दी, ठीक है। इसको मॉडिफाई किया, कैसे मॉडिफाई किया कि ये इसकी जगह क्या किया, एक परफोरेटेड प्लेट लगा दी। उन्होंने बोला कि हो सकता है कि इसको चेंज करके कुछ रिएक्शन हो जाए, ठीक है। मैं इसको यहाँ कर देता हूँ, इस तरह की प्लेट थी वो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर चमत्कार हो गया। फिर चमत्कार ये हो गया कि जब इस तरह की स्थिति आई तो इलेक्ट्रॉन तो सीधे जा रहे थे, वो तो अपना काम कर रहे थे कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन छूटा, वो निकल गया, निकल गया, लेकिन जो पार्टिकल्स बच गए, जैसे मैंने यहाँ बताया कि जो पार्टिकल है यहाँ से इलेक्ट्रॉन, यहाँ से पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है और एक नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, तो इलेक्ट्रॉन जब इसको इलेक्ट्रॉन ने स्ट्राइक किया तो इसको इलेक्ट्रॉन को यहाँ से वो ले गया बाहर। ये जो इलेक्ट्रॉन है इतना ज़्यादा मोमेंटम होता है इस इलेक्ट्रॉन का कि वो जो एटम है, हाइड्रोजन एटम है, जो हाइड्रोजन गैस है, उसके एटम को भी वहाँ से मूव कर गया, या कोई भी और गैस थी उसके इलेक्ट्रॉन को वहाँ से, वहाँ से मूव आउट कर गया, और बचा क्या वहाँ पर, ये जो, जो ब-, इसका बाकी स्ट्रक्चर बच गया। तो वो जाहिर सी बात है अगर पॉजिटिव चार्ज है तो वो क्या है, वो मोमेंटम से क्या होगा, ये नेगेटिव चार्ज है तो वो इसको अपनी ओर खींचा। अब खींचने से क्या हो गया, ये यहाँ से जो होल है ना, यहाँ से वो निकल के यहाँ पर कुछ हलचल दिखना शुरू हो गई, ठीक है ना। यहाँ से ये जो छेद थे या होल थे, ठीक है, या इसको जो रास्ता बोलते हैं, संकरा रास्ता जिसको कि कैनाल बोलते थे, इस कैनाल से क्या है, ये जो बचे हुए हैं ये यहाँ से निकल के इस ओर जो है मूवमेंट दिखी, क्योंकि यहाँ पर जो है वो एक येलोइश लाइट जो है वो दिखनी शुरू हो गई इस जगह पर, ठीक है। और इस जगह पर वो जो है यहाँ से जो बचे हुए थे वो मोमेंटम उनका इतना ज़्यादा था कि वो निकल के इन छेदों में से। पहले क्या हो रहा था कि ये यहाँ जो बीच में प्लेट है सीधी, तो वो यहाँ से आ रहे थे तो सीधे यहाँ जाके डिस्ट्रॉय हो जा रहे थे। या मैंने बोला था कि वो ज्योमेट्री छोटी या बड़ी कर देते, छोटी बड़ी कर देते तब भी क्या है, क्योंकि ये ये नेगेटिव थी और ये पॉजिटिव था, तो पॉजिटिव नेगेटिव और खींचेगा ना, ये यहाँ से ऊपर तो नहीं जाएगा, ठीक है। यहाँ से ऊपर से निकल के सोच रहे होंगे आपने कि यहाँ ये छोटा कर दे तो यहाँ ऊपर से निकल के चला गया, नहीं, ये क्या था, इसके इतनी ज़्यादा यहाँ पर टेन थाउजेंड वोल्ट के करीब यहाँ इलेक्ट्रिसिटी है, तो ये क्या करेगा, नेगेटिव चार्ज इतना ज़्यादा तो ये अपनी ओर खींचेगा। अब यहाँ पर खींचने से क्या हो गया, वो सीधा होल क्रॉस करके यहाँ पर उन्होंने टकराना शुरू कर दिया। और यहाँ पर क्या था, एक जिंक सल्फाइड यूज़ किया हुआ था, तो वहाँ पर उन्होंने चमक देनी शुरू कर दी, ठीक है ना, और येलो चमक थी। यहाँ से उन्होंने बोला वाह ये तो कमाल हो गया, यहाँ जो है वो ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है और यही जो है वो Anode Rays. वैसे Anode Rays बोलना गलत है क्योंकि Anode Rays यहाँ कैथोड रेज इसलिए दी क्योंकि कैथोड से इलेक्ट्रॉन निकलते थे। अगर मान लो जे जे थॉम्सन ने किया था, वहाँ कोई गैस भरी नहीं थी ना, तब भी यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकल सकते थे, क्योंकि गैस से नहीं इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे, उस जो रोड है वहाँ से मेटलिक रोड से भी इलेक्ट्रॉन निकल रहे थे। लेकिन यहाँ जो पॉजिटिव रेज है वो कैथोड, यहाँ पर एनोड से नहीं निकली, पॉजिटिव चार्ज से नहीं निकली थी, इसलिए उसको Anode Rays जो कहना थोड़ा सा सस्पिशियस है। लेकिन हाँ ये बोल सकते हैं इसको कि these were regarded as positive rays, उन्होंने उनका उनको नाम दिया पॉजिटिव रेज का। और बाद में जो है रदरफोर्ड आए, उन्होंने उसको उनको नाम दिया था नाइनटीन ट्वेंटी में, उनको नाम दिया था प्रोटॉन्स। प्रोटॉन नाम जो है वो ई गोल्डस्टाइन ने नहीं दिया है, ठीक है। चलिए अब हम प्रॉपर्टीज करते हैं, प्रॉपर्टीज की प्रॉपर्टीज करेंगे। ये जो पॉजिटिव रेज है, प्रॉपर्टीज ऑफ Anode Rays बोलेंगे, ठीक है, क्योंकि Anode Rays अभी तक बोला जाता है इसको, तो हम लोग भी क्या बोलेंगे इनको, Anode Rays और पॉजिटिव रेज। और क्या बोला जाता है इनको, Canal Rays. Canal Rays समझ गए ना आप, क्योंकि ये जो है संकरे रास्ते से निकली है, इसलिए इनको क्या नाम दिया गया, Canal Rays Or Canal Rays. तो पॉजिटिव रेज भी बोलते हैं, कैनाल, Canal Rays भी बोलते हैं, और बाद में इसको नाम दिया गया प्रोटॉन, ठीक है। तो प्रॉपर्टी, सबसे पहली प्रॉपर्टी तो वैसी ही कि यहाँ पर ये क्या चलती हैं, जैसे वो जो है प्रॉपर्टी कैथोड रेज है कि these travelled in cathode rays travelled in straight line. तो स्ट्रेट लाइन का कैसे पता लगा था कि वहाँ पर बीच में कोई ऑब्जेक्ट डाल दिया था, ऑब्जेक्ट डाल दिया तो वहाँ से क्या उसने उसकी परछाई दी, इसके बीच में एक ऑब्जेक्ट रखा गया तो उसने भी अपनी परछाई दी, ठीक है, यहाँ पर उसकी परछाई पड़ी तो स्ट्रेट लाइन। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि Anode Rays travelled straightly, स्ट्रेटली चलती हैं ये। सेकंड, एनोड रेज जो है क्रिएट्स मैकेनिकल इफेक्ट। ये भी वैसे ही मैकेनिकल इफेक्ट क्रिएट करती है कि मतलब यहाँ पर अगर मान लो कोई मूविंग ऑब्जेक्ट जैसे व्हील वगैरह लगाया हो, ठीक है ना, कोई घूमने वाली चीज़ फिरकी टाइप व्हील लगाया हो, तो अगर वो टकराते हैं तो वो टकराएगा तभी, मतलब उसमें पार्टिकल, छोटे पार्टिकल हैं इसलिए वो टकराएँगे तो वो उसको मूव करवाएँगे। तो these anode rays creates mechanical effect, मतलब these consist of very small particles, ये बोल सकते हैं हम लोग। थर्ड क्या थी प्रॉपर्टी, एनोड रेज। ये पता कैसे लगे कि पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, इसके बीच में वैसे ही क्या, क्या किया हम, अ, यहाँ पर गोल्डस्टाइन ने क्या किया कि जैसे ये है तो यहाँ से ये जो पार्टिकल निकल रहे हैं और यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव, तो ये क्योंकि पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल थे ये सीधे यहाँ से सीधे नहीं आए, ये क्या है इस और डेविएशन हो गई इनकी, ठीक है। तो यहाँ से जो पॉजिटिव है तभी तो वो नेगेटिव की ओर डेविएट करेगा, ठीक है ना। तो यहाँ से क्रिए-, यहाँ से ये कंफर्म हो गया कि anode rays consist of positive charge, anode rays consist of positive charge, ठीक है। और चौथी जो प्रॉपर्टी है वो इसी में कर सकते हैं कि अगर पॉजिटिव चार्ज क्रिएट करता है तो ये तो इलेक्ट्रिकल इफेक्ट है ना, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। और अगर मैग्नेटिक करता है तो मैग्नेटिक में कहाँ जाएगा, उससे उल्टा जाना था इसने, या मतलब अगर इलेक्ट्रिसिटी में इलेक्ट्रॉन जो है वो पॉजिटिव की ओर जाता है तो वहाँ पर अगर नॉर्थ और साउथ लिया जाए तो वो जो इलेक्ट्रॉन है वो साउथ की ओर ट्रैवल करेगा, ठीक है ना। जो नेगेटिवली पार्ट, अ, चार्ज पार्टिकल है वो साउथ की ओर डेविएट करेगा और जो पॉजिटिवली पार-, चार्ज पार्टिकल है वो क्या कहाँ जाता है, नॉर्थ की ओर, मतलब उससे उल्टा होता है ये, ठीक है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट जो इफेक्ट है वो अपने ध्यान देना है, जैसे वहाँ पर क्या था कि जो इलेक्ट्रॉन है वो किस पर डिपेंड करते हैं, उनका नेचर ऑफ उनके जो चार्ज है, मतलब नेगेटिव चार्ज है वो किस पर डिपेंड करता था, किस पर डिपेंड नहीं करता था, मतलब वो गैस पर भी डिपेंड नहीं करता था और नेचर ऑफ मेटल जो कौन सी यूज़ की है वो उस पर भी डिपेंड नहीं करता था। लेकिन ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल क्योंकि पॉजिटिव, अ, एनोड से नहीं निकले हैं, ये कहाँ से निकले हैं, ये जो गैस बीच में ली है, चाहे हाइड्रोजन ली है, हीलियम ली है या बाकी नोबल गैसेज ली है या फिर कोई मेटलिक पार्टिकल्स यहाँ पर लिए हैं वहाँ से। तो नेचर ऑफ गैस, अगर यहाँ पर मान लो गैस ली है तो इट डिपेंड्स अपॉन, या बोल सकते हैं आप nature of anode rays या फिर charge on anode rays depends upon the nature of gas taken in discharge tube. ये कैसे करता है? अब इ-, इस प्रॉपर्टी को आपने बिल्कुल ध्यान से देखना है कि अगर मान लो यहां पर हाइड्रोजन गैस ली, ठीक है ना, हाइड्रोजन गैस ली है, तो हाइड्रोजन गैस में मैंने आपको बताया है कि एक इलेक्ट्रॉन यहाँ होता है, क्योंकि एटॉमिक नंबर एक होता है ना उसका, तो एक यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होगा तो एक ही प्रोटॉन पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से अगर इलेक्ट्रॉन निकल गया है, यहाँ से आउट हो गया, तो इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, जितना इलेक्ट्रॉन अगर न्यूट्रल करना है तो जितना एटम पर पॉजिटिव चार्ज होता है उतना ही नेगेटिव चार्ज हो गया, जितना नेगेटिव चार्ज होता है उतना पॉजिटिव चार्ज होता है। तो हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है, one point six zero two into ten raise to power minus nineteen coulomb, ठीक है। तो और ये चार्ज क्या है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, तो प्रोटॉन पे चार्ज क्या होगा, positive one point six zero two into ten raise to power minus nineteen, तभी तो न्यूट्रल होगा ना, ठीक है, नहीं तो वो, वो तो एटम ने अनस्टेबल हो जाना, ठीक है। तो चार्ज जो है वो इस पर अगर एक इलेक्ट्रॉन यहां से निकला है तो यह, ये जो एक, एक जो पॉजिटिव चार्ज बचा तो वो क्या बचा, ये वाला बचा, ठीक है। अगर मान लो हीलियम का है तो हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, हीलियम का एटॉमिक नंबर होता है टू और फोर, तो बाद में मास, अ, की बात है ये, लेकिन इस पे अगर एटॉमिक नंबर टू है तो यहाँ से इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन निकले, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल गया, एक इलेक्ट्रॉन ये निकल गया, तो दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकले, इसका मतलब यहाँ पर कितने बच गए, दो। तो ये इससे हैवी हुआ ना, ये इससे यहाँ सिंगल यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज है मतलब वन पॉइंट जीरो टू, और यहाँ पर दो हैं तो कितना आ गया ये two into one point six zero two into ten raise to power minus nineteen coulomb, double हो गया। तो मतलब अगर चार्ज क्यू है तो ये क्या आ रहा है, एन इंटू ई। हमने ये Millikan side oil drop method में भी ये निकाली इक्वेशन कि ये जो है चार्ज किस पे डिपेंड करता है, the gas taken. अगर यहां पर हाइड्रोजन ली है तो one point six zero two into ten power minus nineteen coulomb, अगर हीलियम ली है तो टू इंटू मल्टीप्लाइड बाई, ठीक है ना, अगर नाइट्रोजन ली है तो सेवन इंटू, तो मतलब ये क्या आ रहा है, whole number multiple of charge, positive charge of electron, मतलब charge of the gaseous atom या, अ, charge of anode rays depend upon the whole number. Whole number मतलब एक होगा, दो होगा, तीन होगा, जैसे जैसे आप एटॉमिक नंबर उसका बढ़ाते जाएंगे, whole number multiple of positive charge of electron, ठीक है। तो यहाँ एक लिया, जैसे हाइड्रोजन का लिए तो वन ई, वन ई मतलब one point six zero two into ten power minus nineteen coulomb, अगर हीलियम का लिया तो टू। तो किस पे डिपेंड कर रहा है कि गैस आपने कौन सी ली है, तो charge on anode rays depend upon the nature of the gas, समझ गए, ठीक है। अब जो पांचवी प्रॉपर्टी है इसकी, इसको करूं मैं तो फिफ्थ प्रॉपर्टी इसकी ई वाई एम रेशो हमने की थी, याद होगा आपको ई वाई एम रेशो। तो इलेक्ट्रॉन की जब ई वाई एम रेशो निकाली गई थी तो वो कितनी आई थी, one point seven six into ten raise to power eight coulomb per gram, ठीक है ना। अब यहां से क्योंकि जो भी स्ट्राइक करता वो इलेक्ट्रॉन ही निकलता, तो सभी गैसेस के एटम जो एटम में से इलेक्ट्रॉन ही निकलेगा, ठीक है। जिसका एक इलेक्ट्रॉन होगा, यूनिट चार्ज क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का होगा, ठीक है। अगर यहाँ पर, अ, कोई भी मेटल ली है आपने, इलेक्ट्रॉन, कोई भी गैस ली है, वहाँ से इलेक्ट्रॉन, अल्टीमेटली ये जो टकरा रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन ही टकरा रहे हैं। यहाँ पर भी पॉजिटिव रेज टकरा रही है, लेकिन उनका मास जो है वो अलग-अलग है, ठीक है, उनका मास अलग-अलग है। हाइड्रोजन का मास जो है वो सबसे कम है, उसके बाद जो है जैसे जैसे यहाँ से मास बढ़ता रहता है वहाँ उसकी जो वैल्यू है ई वाई एम रेशियो की वैल्यू जो है वो कम होती जाती है। तो maximum value E by M value जो है वो एनोड रेज की, the value of the, या ऐसे बोल सकते हैं E by M value anode rays, ये पांचवी प्रॉपर्टी है, E by M value of anode rays depend upon, this is also depend upon the nature of gas taken in discharge tube, ठीक है। और ये जो ई वाई एम वैल्यू जो है वो मैक्सिमम किसकी होती है, मैक्सिमम होती है सिर्फ हाइड्रोजन गैस की। क्यों होती है ये आपको बताऊं मैं कि ई वाई एम वैल्यू अगर हाइड्रोजन गैस की निकाली जाए तो आपको पता है ई वाई एम रेशो, अभी मास का पता नहीं था कि क्या हो, होगा वहाँ पर, लेकिन हाइड्रोजन का मास जो है वो कैसे निकला था वो आपको बताता हूँ कि आपको चार्ज तो पता है कि कितनी, कितना है वहाँ one point six seven into, अ, जो है one point six zero two into ten raise minus nineteen coulomb, लेकिन E by M, E by M ratio जो आपको याद होगा इस तरह से हमने इलेक्ट्रॉन की निकाली थी, वो इस तरह से स्टेट चलते जब इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का दोनों का यूज़ होता है, तो इसकी ई वाई एम वैल्यू जो आई थी, हाइड्रोजन गैस की जो ई वाई एम वैल्यू आई थी वो कितनी आई थी, वो आई थी nine point five eight into ten raise to power four coulomb per gram, या फिर ten raise power seven coulomb per kilogram, ठीक है। तो ये जो है ई वाई एम वैल्यू जो है वो हाइड्रोजन की मैक्सिमम होगी, आगे जो है उसकी ई वाई एम वैल्यू जो वो कम होती जाएगी। क्यों? क्योंकि मास अगर इन, यहाँ पर देखो मास सबसे कम किसका, हाइड्रोजन के प्रोटियम का वन एच वन, जो हाइड्रोजन का सबसे छोटा जो है हाइड्रोजन का प्रोटियम जो है, तीन, तीन उसके आइसोटोप होते हैं ना, one H one protium, one H two deuterium and one H three tritium. तो ये वन एच वन जो है वो जो स्मॉलेस्ट है और हाइड्रोजन का सबसे लोएस्ट जो है वो इसका एटॉमिक मास कितना होता है, वन होता है। तो इसकी वैल्यू जो ई बाई एम वैल्यू जो है वो कितनी आई, 9.58। जैसे जैसे यहाँ पर एम बढ़ता जाएगा ना, नेचुरली है कि एम की वैल्यू बढ़ी, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा, एम की वैल्यू बढ़ी तो ई बाई एम वैल्यू क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, ठीक है। अब यहाँ से क्योंकि ई बाई एम वैल्यू आ गई और ई बाई एम वैल्यू जब यहाँ से क्रिएट हो गई, मैं इसको अब मिटा देता हूँ, जब ई बाई एम वैल्यू यहाँ से आ गई तो आप आसानी से मास निकाल सकते हैं, क्योंकि चार्ज तो आपको पता है कि E by M, E by E by M, अगर जो चार्ज पॉजिटिव चार्ज पे जो चार्ज होगा और उसको हम लोग डिवाइड कर दें चार्ज बाई मास रेशियो से, किसकी, ये पॉजिटिव रेज की, Anode Rays की, तो क्या होगा, ई से ई कैंसिल आउट होगा, एम ही आएगा ना। तो हम यहाँ से डायरेक्टली एम निकाल के ई चार्ज कितना आया, one point six zero two into ten raise power minus nineteen coulomb, और ई बाई एम रेशियो कितनी है इसकी, हाइड्रोजन गैस जो इनक्लोज की हुई है ten raise power four coulomb पर ग्राम, ठीक है। तो जब इसको कूलम से कूलम कैंसिल आउट हो गया और ग्राम ऊपर आ गया और इसको डिवाइड किया तो अगर इसको डेसिमल इसका sixteen point zero two into ten raise power minus twenty कर दें तो ये हमारे पास जो आई थी वैल्यू वो आई थी one point six seven two into ten raise to power minus twenty four gram. आपको याद आया होगा कि ये किसका मास होता है, this is the mass of hydrogen atom, one point six zero two into sorry one point six seven two into ten raise power minus twenty four gram जो है वो मास होता है हाइड्रोजन एटम का। ये मास हाइड्रोजन एटम का आया। तो यहाँ से हमने ई चार्ज तो निकाला है, मास भी one point six seven two into ten raise power minus twenty four gram. तो यहाँ से ये बोला गया कि जो यूनिट पार्टिकल है, जैसे यू है, तो इसका सबसे छोटा यूनिट पार्टिकल क्या होता है, वन पॉइंट सिक्स सेवन टू, ठीक है। This is the mass of protium. ये जो है H one, one H one, इसका जो मास होता है हाइड्रोजन का वो कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स सेवन टू, ठीक है। तो यहाँ से कौन कौन सी चीज़ें हमें पता लगी कि हमें अब हमें एटम में क्या क्या चीज़ पता लग गई है कि चार्ज कितना होता है इंटू टेन रेज पावर, मैं यहाँ रेड पेन से लिख देता हूँ कि चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन कितना होता है one point six zero two into ten raise power minus nineteen coulomb, ठीक है। और चार्ज कैथोड, अ, यहाँ पर नेगेटिव है तो इलेक्ट्रॉन पे, अगर पॉजिटिव है तो प्रोटॉन का।
और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना था, nine point one into ten raise to power minus twenty eight gram. और मास किस पे आया, ये पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल पे कितना आया, वो भी हाइड्रोजन पे। अगर यहाँ हाइड्रोजन गैस भरी है डिस्चार्ज ट्यूब में तो, तो कितना आया था मास इसका, one point six seven two into ten raise to power minus twenty four gram. अब इन दोनों में क्या फ़र्क है, आपने ये कंपेयर करना है कि ये जो मास है minus twenty eight minus twenty four में ही इतना फ़र्क है कि ये, ये जो मास है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये कितना है, ये है अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन ले, मतलब नेगेटिव चार्ज पार्टिकल लें कितने, eighteen hundred and twenty seven या, अ, थर्टी सेवन, मतलब लगभग दो हज़ार मान के चलो आप, दो हज़ार इलेक्ट्रॉन लेना, ठीक है, और दो हज़ार इलेक्ट्रॉन कलेक्टिवली लें वो किसके बराबर होता है, या अठारह सौ सैंतीस जो है वो इलेक्ट्रॉन ले, यहाँ आपने कलेक्ट कर लिए अठारह सौ सैंतीस, इन सब का मास हमने ले लिया और हम लोग कंपेयर करें तो एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल मतलब वो भी हाइड्रोजन का, उसके मास के बराबर होता है, ठीक है ना। मतलब एक में हमने अगर यहाँ पर, अ, यहाँ पर एक जो ये तराजू है इसमें हम लोग कितने लगभग दो हज़ार इलेक्ट्रॉन डालें ना, और एक में यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल डालें जिसको बाद में प्रोटॉन नाम दिया गया है, तो ये तब दोनों बराबर होंगे, समझ गए ना। तो ये अठारह सौ सैंतीस गुना ज़्यादा भारी होता है किससे, इलेक्ट्रॉन के मास से, ठीक है। तो।